हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन, ठीक है। और एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि Magnet Brains पर किंडरगार्टन से लेके क्लास 12 तक के सारे बुक्स एंड ई बुक्स अवेलेबल हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, सिंपल डिस्क्रिप्शन में आप जाएं, वहां पर आपको एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को आप फिलअप करें, फिर जो हमारी Magnet Brains की जो टीम है वो आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी। ये जो बुक्स है आपके वो उसको डिफरेंट सेगमेंट्स में कैटेगराइज किया हुआ है, like sample paper books, multiple choice question books, ऐसे आपको डिफरेंट कैटेगरीज में आपको बुक्स मिलेंगे। तो आपको सिंपल फॉर्म फिलअप करना है, बाकी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेगी, ठीक है। तो चलें अभी अपन शुरू करते हैं आपके क्लास 12 फिजिक्स का जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर 7 alternating current का बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा important topic, that is series LCR circuit. हम उसकी बात करते हैं, ठीक है। तो यहां पर इंडक्टर, कैपेसिटर और रेजिस्टर ये तीनों लगे हुए हैं सीरीज में। तो देखते हैं उसमें अगर हम एसी वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो जो करंट फ्लो करेगा वो सेम फेज में होगा कि लीड करेगा कि लैग करेगा, मतलब बहुत सारी बातें यहां पर अपन को करनी है, ठीक है। तो शुरू करते हैं, ध्यान देना आप लोग। यहां पर मैं बना रहा हूं यहां पर एक सर्किट, देखो ध्यान से। ये है आपका रेजिस्टर, ये इंडक्टर, ये आपका कैपेसिटर, ठीक है। यहां पर हम एसी वोल्टेज अप्लाई करेंगे, है ना। तो ये आपका एसी वोल्टेज जो हमने अप्लाई किया है वो है E equal to E naught sine omega T, ठीक है। तो यहां पर ये जो E है ये आपका इंस्टेंटेनियस ईएमएफ और ये आपका मैक्सिमम ईएमएफ, ठीक है। चलो यहां पर रेजिस्टर का रेजिस्टेंस R मान लो, इंडक्टर का इंडक्टेंस L मान लो, कैपेसिटर का कैपेसिटेंस C मान लो। इसके यहां पर मान लो किसी इंस्टेंट पर करंट I है तो उस इंस्टेंट पर इसका वोल्टेज VR मान लो, इसका वोल्टेज VL मान लो, इसका वोल्टेज VC मान लो, ठीक है। अब आपको यह पता होगा, नहीं तो मैं बताता हूं। यह बताओ पहले कि करंट तीनों में सेम होगा बिकॉज सीरीज है, ठीक है। तो हम कहते हैं कि रेजिस्टर में रेजिस्टर का वोल्टेज करंट के अलोंग ही होता है, मतलब रेजिस्टर के क्रॉस वोल्टेज जो होगा वो करंट के सेम फेज में होता है, मतलब वोल्टेज और करंट सेम फेज में होता है रेजिस्टर में। मतलब ये अगर आपका करंट है तो यही होगा आपका वीआर भी, ठीक है। लेकिन अगर इंडक्टर की बात करें तो यहां पर आपका वोल्टेज लीड करता है करंट को, या ये कह ले करंट लैग करता है वोल्टेज को पाई बाय टू से। तो यहां पर देखो, अगर करंट यहां पर लेते हैं आई, तो करंट लैग करना चाहिए, या ये बोले वोल्टेज लीड करेगा तो यहां पर VL रहेगा पाई बाय टू ऊपर, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि वोल्टेज जो है वो लीड कर रहा है करंट को, ठीक है। और यहां पर वोल्टेज लैग करता है, तो यहां देखो करंट I है और यहां पर वोल्टेज लैग कर रहा है पाई बाय टू से, ठीक है। तो आपका इंडक्टर में वोल्टेज क्या करेगा, लीड करेगा पाई बाय टू से, और कैपेसिटर में वोल्टेज लैग करेगा करंट को पाई बाय टू से, है ना। तो ये पहले से आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब आओ मैं यहां पर निकालने वाला हूं कि जो आपका नेट करंट होगा वो नेट वोल्टेज से कितना फेज डिफरेंस रखेगा, है कि नहीं, वो अपन को देखना है। तो यहां पर अपन फेजर सॉल्यूशन करने वाले हैं, ठीक है, मतलब फेजर डायग्राम से हम उसका सॉल्यूशन निकालने वाले हैं, ठीक है। तो ध्यान देना आप लोग यहां पर, देखो ध्यान से, अगर मैं इसका फेजर ट्रीटमेंट करता हूं तो ध्यान दें आप लोग यहां पर फेजर डायग्राम सॉल्यूशन, देखो ध्यान से, यहां पर मैं करंट को मान लेता हूं क्योंकि करंट तीनों में सेम रहेगा, ठीक है। अब देखो जो रेजिस्टर का वोल्टेज है वीआर, वो तो सेम फेज में रहेगा वीआर, लेकिन जो आपका इंडक्टर का वोल्टेज है वो करंट से लीड पोजीशन में रहेगा पाई बाय टू, तो ये मान लो आपका है वीएल, ठीक है। और जो कैपेसिटर का वोल्टेज है वो रहेगा आपका लैग पोजीशन में, तो कैपेसिटर का वोल्टेज लैग करेगा करंट को और इंडक्टर का वोल्टेज लीड करेगा करंट को पाई बाय टू से, ठीक है। अब देखो ध्यान से यहां पर, अब मुझे निकालना है इन तीनों वोल्टेज का रिजल्टेंट। तो आप बताओ ये तीनों वोल्टेज को आप एज अ वेक्टर मानोगे और इन तीनों का रिजल्टेंट निकालोगे। तो पहले ये बताओ इन दोनों का पहले रिजल्टेंट निकाल लें। तो आप बताओ ये ऊपर है ये नीचे है, तो जो नेट वोल्टेज होगा इन दोनों का वो ऊपर की तरफ होगा ना, ये बड़ा मान लेते हैं और ये छोटा है, ऐसा मान लेते हैं। अभी अपन एक केस और देख लेंगे जिसमें आपका L छोटा होगा, VL छोटा होगा और VC बड़ा होगा, तो फिर नीचे हो जाएगा रिजल्टेंट, है ना। तो अभी ध्यान देना, मैंने मान लिया कि VL बड़ा है VC से, तो आपका जो नेट होगा क्या वो ऐसा होगा? चलो यहां काम करो, यहीं पर शो करता हूं मैं आपको।
ये देखो, ये होगा क्या आपका नेट VL माइनस VC होगा ना। तो इन दोनों का रिजल्टेंट मैंने यहां पर बना लिया, ठीक है, और मैंने यहां पर एज्यूम कर लिया कि VL बड़ा होगा VC से। इज इट क्लियर? ठीक है, तो अब बताओ मेरे पास सिर्फ दो वेक्टर रह गए, VL माइनस VC और VR, दोनों 90 डिग्री पर है, तो इन दोनों का रिजल्टेंट यहां कहीं होगा ना, तो ये होगा आपका नेट वोल्टेज, मतलब net applied EMF E। Is it clear? ठीक है, तो अब देखो ध्यान से, यहां पर देख करके बताना आप लोग, यहां पर ये जो नेट वोल्टेज है E, क्या हम बोल सकते हैं इन दोनों का रिजल्टेंट और ये दोनों का रिजल्टेंट हम पाइथागोरस थ्योरम से निकालेंगे ना, क्योंकि ये दो परपेंडिकुलर वेक्टर्स हैं और परपेंडिकुलर वेक्टर्स का रिजल्टेंट कैसे मिलता है, under root of V R square plus V L minus V C का होल स्क्वायर होगा कि नहीं होगा? ठीक है, तो ऐसे हम निकालते हैं नेट वोल्टेज। ठीक है, मतलब ये फॉर्मूला कब काम आएगा, जब आपके पास किसी इंस्टेंट का वोल्टेज होगा रेजिस्टर, इंडक्टर और कैपेसिटर के क्रॉस, और पूछा जाए कि नेट वोल्टेज कितना होगा, तो वो आप ऐसे निकालोगे। इज इट क्लियर? ठीक है, चलो, तो ये हो गया आपका सिंपल फॉर्मूला। अब देखो यहां पर ध्यान देना, ये जो आपका नेट वोल्टेज है वो आपके इस नेट करंट से आगे है ना, ठीक है, मान लो बाय एन एंगल फाई। ठीक है, तो आप ये बताओ यहां पर हम ये कह सकते हैं ना कि जो आपका वोल्टेज है, जो नेट वोल्टेज है, वो लीड कर रहा है करंट को फाई एंगल से, या ये कह ले उल्टा कि जो करंट है वो लैग कर रहा है ना वोल्टेज को फाई से। यहां पर देखो नेट वोल्टेज से करंट पीछे है ना फाई एंगल से, तो यहां पर मैं क्या लिख सकता हूं, यहां पर मैं ये लिख सकता हूं, here, here current, current lag voltage by phi. ठीक है, इज इट क्लियर? ठीक है, अब अगर आपको यहां पर फाई की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, तो आप बताओ फाई की वैल्यू निकालने के लिए परपेंडिकुलर ड्रॉप कर ले। ठीक है, तो tan phi क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और परपेंडिकुलर की जो लेंथ होगी वो VL माइनस VC होगी ना, और बेस कितना होगा VR। तो यहां पर ध्यान दो, इधर देखो, यहां पर मैं tan phi बोल सकता हूं कि नहीं, VL minus VC upon VR।
ये होगा आपका फॉर्मूला टू कैलकुलेट आपका फेज डिफरेंस। क्लियर? ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर सुनो, मान लो यहां पर ये जो आपका नेट ईएमएफ है, ये अगर मैक्सिमम नेट ईएमएफ है, मतलब मैंने यहां पर बोला कि अगर ये ई ई नॉट है, मतलब अगर ये मैक्सिमम आपका अप्लाइड ईएमएफ है, तो ये क्या होगा, मैक्सिमम वोल्टेज होगा अक्रॉस रेजिस्टर, और ये होगा मैक्सिमम वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर, और ये होगा मैक्सिमम वोल्टेज अक्रॉस कैपेसिटर। तो भाई अगर आपका नेट वाला वोल्टेज मैक्सिमम है, इंस्टेंटेनियस नहीं है, ये अगर आपका, आपका मैक्सिमम है, तो ये सब भी क्या होंगे, मैक्सिमम होंगे सेम फॉर्मेट में। तो क्या मैं यहां पर लिख सकता हूं ऐसा, E naught is equal to under root of maximum voltage across resistor का स्क्वायर है कि नहीं, प्लस क्या होगा आपका maximum voltage across inductor minus maximum voltage across capacitor का होल स्क्वायर। बोल सकते हैं कि नहीं? ये जो we not are लिखा है, मतलब ये पावर नहीं है यार, ये बस लिखने का तरीका है। इसको कैसे रीड करोगे, मैक्सिमम वोल्टेज अक्रॉस रेजिस्टर, ये maximum voltage across inductor, maximum voltage across capacitor. ठीक है, चलो अब देखो यहां पर अगर मैक्सिमम वोल्टेज अक्रॉस रेजिस्टर की बात करें तो हम V equal to I into R लिख सकते हैं। अब ये मैक्सिमम वोल्टेज है तो करंट भी मैक्सिमम होगा, इनटू आर लिख सकते हैं। सिमिलरली जो V naught आपका L है, इसको क्या लिख सकते हैं, I naught into XL लिख सकते हैं, जिसमें XL क्या होता है, इंडक्टिव रिएक्टेंस है ना, इसमें XL क्या है, इसको ओमेगा L लिख सकते हैं, और ये है आपका इंडक्टिव रिएक्टेंस, इंडक्टिव रिएक्टेंस है ना, इसकी यूनिट भी ओम होती है। ठीक है, सिमिलरली जो आपका मैक्सिमम वोल्टेज अक्रॉस कैपेसिटर होगा वो होगा आई नॉट इंटू एक्सी, जिसमें हम लोग XC is equal to one upon omega C बोलते हैं। ये होता है आपका कैपेसिटिव रिएक्टेंस, कैपेसिटिव रिएक्टेंस है कि नहीं? ठीक है, चलो तो अब देखो ध्यान से यहां पर। सिमिलरली ये जो आपका ई नॉट है, ये ई नॉट क्या है, ये मैक्सिमम अप्लाइड ईएमएफ है। तो मैक्सिमम अप्लाइड ईएमएफ को हम लिख सकते हैं क्या, maximum current into net resistance called as impedance Z।
है ना, ये आपका नेट वोल्टेज है ना, तो net current into net resistance. अब क्योंकि ये नेट आपका नेट वोल्टेज में मैक्सिमम है तो करंट भी मैक्सिमम और ये आपका Z, ठीक है। तो ये आपका Z क्या होता है, Z is impedance, है कि नहीं, मतलब नेट रेजिस्टेंस। तो अब एक काम करो, यहां पर इन सब की वैल्यू यहां पर पुट करो, तो बताओ क्या आएगा कहानी। ये देखो ई नॉट को लिखो I naught Z is equal to, यहां पर under root of V naught R का स्क्वायर, इसको लिखो आप आई नॉट आर का स्क्वायर प्लस इसको लिखोगे आप I naught X L minus I naught X C पूरे का होल स्क्वायर। अब देखो ध्यान से यहां पर, this is I naught Z under root of ये हो जाएगा I naught square R square plus यहां पर देखो आई नॉट कॉमन आएगा और स्क्वायर होके बाहर आएगा, तो यहां पर लिख सकते हैं एक्सएल माइनस एक्ससी का होल स्क्वायर। तो आप बताओ आई नॉट स्क्वायर कॉमन आएगा, रूट के बाहर आएगा तो आई नॉट हो जाएगा, और ये आई नॉट जेड है under root of what R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर, ये आई नॉट कैंसिल। तो यहां पर बताओ Z की वैल्यू कितनी होगी, under root of R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर। मतलब इस फॉर्मूले से हम लोग series lcr circuit का नेट रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं Z, है ना, ठीक है। अब यहां पर देख करके एक ट्रायंगल बनाऊंगा मैं, ठीक है, ध्यान देना आप लोग। दिस इज व्हाट आर, ठीक है, और ये क्या होना चाहिए, एक्सएल माइनस एक्ससी, तो ऑब्वियस सी बात है दिस इज जेड ना, ठीक है। तो यहां पर इसे एंगल बोलेंगे फाई, तो इस ट्रायंगल को कहते हैं इंपेडेंस ट्रायंगल। क्या कहते हैं इसे हम लोग, इंपेडेंस ट्रायंगल, है ना, ठीक है। तो यहां पर भी देख के आप बता सकते हैं कि tan phi की वैल्यू हम लिख सकते हैं व्हाट, सिंपल आपका XL minus XC upon R, मतलब आपका XL, XC और R अगर गिवन हो तो भी हम फेज डिफरेंस निकाल सकते हैं। इज इट क्लियर? ठीक है, चलो ये कहानी हो गई आपकी सिंपल, है ना। चलो अब यहां पर देखो ध्यान से, यहां पर जो series LCR circuit है, ठीक है, इसमें आपका रेजिस्टर है, इंडक्टर है, कैपेसिटर है। अभी जो मैंने काम किया है यहां पर मैंने यह माना है कि जो आपका वीएल है वो बड़ा है वीसी से, इसीलिए आपका नेट वोल्टेज हो गया वीएल माइनस वीसी ऊपर की तरफ, है ना। अब यह भी तो हो सकता है कि आपका वीएल छोटा हो, वीसी बड़ा हो, ठीक है। तो अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, हम लोग यहां पर तीन सेगमेंट में एक काम करने वाले हैं, ठीक है कि नहीं, तीन केसेस यहां पर हम लोग देखेंगे। आओ जरा यहां पर बात करते हैं, देखो ध्यान से। अगर मान लो if XL is greater than XC, तो ऑब्वियस ही बात है आपका आई नॉट, मतलब ऐसा बोलेंगे हम लोग कि अगर इंडक्टिव रिएक्टेंस बड़ा होगा कैपेसिटिव रिएक्टेंस से, ठीक है, देयरफॉर वीएल भी बड़ा होगा वीसी से, है कि नहीं, ठीक है। तो अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, वीएल बड़ा होगा वीसी से, तो इस केस में जो आपका फेजर डायग्राम होगा वो वही होगा जो मैंने अभी बनाया था। क्या होगा कहानी, ये देखो, ये आपका क्या I, this is what VR, same phase में वीएल बड़ा है वीसी से, तो ये आपका वीएल, ये आपका वीसी होता है, तो इन दोनों का रिजल्टेंट ऊपर की तरफ ही होगा, this is VL minus VC, तो इन दोनों का रिजल्टेंट ये होगा V which is E। तो यहां पर बताओ जो फाई था, यहां पर tan phi हमने क्या लिखा था, VL minus VC upon VR, perpendicular upon base, या फिर हमने फॉर्मूला इंपिडेंस ट्रायंगल से देखा था, that is what XL minus XC upon R, है कि नहीं, ठीक है। यहां पर आप देखें इस केस में आपका जो जो आपका करंट है वो वोल्टेज को लैग कर रहा है कि नहीं कर रहा, कितने एंगल से, फाइव एंगल से। मतलब इस वाले सर्किट में ये वाला केस अगर होगा, मतलब सीरीज एलसीआर में अगर एक्सएल बड़ा होगा एक्ससी से, तो वहां पर करंट लैग करेगा वोल्टेज को बाय एन एंगल फाई, और अगर करंट लैग करता है तो हम कहते हैं कि वो जो series LCR circuit है वो एक इंडक्टिव सर्किट होगा। कहीं पर भी अगर करंट लैग करता है ना, तो उस सर्किट को हम क्या कहते हैं, इंडक्टिव सर्किट कहते हैं, ठीक है। तो यहां पर हम बोलेंगे, ठीक है, यहां पर हम बोलेंगे here current lag voltage by phi. तो करंट की इक्वेशन अगर लिखनी हो तो हम लिख सकते हैं I naught sine omega t minus phi, क्योंकि करंट लैग कर रहा है वोल्टेज को फाई एंगल से। तो आपका वोल्टेज का एक इक्वेशन था E naught sine omega t, तो उससे फाई पीछे मतलब ओमेगा टी माइनस फाई। तो हम बोलेंगे therefore circuit is inductive. Circuit कैसा होगा? इंडक्टिव होगा। Is it clear? ठीक है, अब मैं लेता हूं केस टू, ये हमारा केस वन था, ठीक है। अब मैं लेता हूं केस टू, ध्यान देना आप लोग यहां पर, इधर देखो केस टू में, केस टू में अब मैं बात करता हूं कि अगर आपका एक्सएल छोटा हुआ एक्सी से, या ये कह ले कि एक्सी बड़ा हुआ एक्सएल से, तो ऑब्वियस सी बात है कि फिर वीएल छोटा होगा वीसी से, है कि नहीं? ठीक है, तो अब बताओ देख करके, ये आपका करंट रजिस्टर का वोल्टेज तो उसी फेज में होता है, इस बार वीएल की हाइट थोड़ी कम बना दूंगा मैं और वीसी की ज्यादा बना दूंगा मैं, वीसी बड़ा है वीएल से, तो ऑब्वियस सी बात है जो नेट वोल्टेज रहेगा वो नीचे की तरफ रहेगा, इन दोनों का रिजल्टेंट नीचे रहेगा, तो ये हो जाएगा आपका वीसी माइनस वीएल। तो इन दोनों वेक्टर का जो रिजल्टेंट होगा वो ये होगा ना वी, ठीक है, which is E। तो आप बताओ इस केस में ये जो आपका एंगल होगा, यहां पर हम कहेंगे ना कि जो करंट है वो वोल्टेज को लीड कर रहा है बाय एन एंगल फाई, है कि नहीं? तो यहां पर भी अगर हम फाई निकालने की बात करें तो tan फाई क्या होगा? Perpendicular, perpendicular is VC minus VL upon VR base, या फिर अगर हम उस ट्रायंगल से बात करें इंपेडेंस ट्रायंगल से, तो XC minus XL upon R हो जाएगा, है कि नहीं? तो यहां पर करंट जो है वो लीड कर रहा है वोल्टेज को बाय एंगल फाई। तो यहां पर हम क्या बोलेंगे, here, here current lead voltage by phi, है कि नहीं? तो यहां पर करंट इक्वेशन क्या बोलेंगे, I equal to I naught sine omega t plus phi. आपका वोल्टेज इक्वेशन था E naught sine omega t, तो उससे लीड करेगा करंट, मतलब प्लस फाई, ठीक है। चलो, तो यहां पर हम बोलेंगे therefore circuit behave as capacitive. कैसा बिहेव करेगा? कैपेसिटिव की तरह बिहेव करेगा। मतलब ये कह ले हम लोग कि अगर किसी भी सर्किट में करंट लीड करता है ना तो उसका कैपेसिटिव बिहेवियर रहेगा, तो उसे कहते हैं कैपेसिटिव सर्किट। ठीक है, तो कहीं भी लिखा रहे कि आपका कैपेसिटिव सर्किट है, मतलब वहाँ पर आपका करंट क्या करेगा? लीड करेगा वोल्टेज को। और अगर इंडक्टिव सर्किट होगा तो करंट लैग करेगा। क्लियर? ठीक है, अब मैं एक और केस लेता हूँ। ठीक है, अभी एक केस लिया मैंने एक्सएल बड़ा एक्सी से, फिर बात किया हमने एक्सएल छोटा एक्सी से। अब हम लेंगे कि एक्सएल और एक्सी अगर दोनों बराबर हो गए तो क्या कहानी होगी। ठीक है, तो केस थ्री की बात करते हैं, आओ ध्यान देना। केस थ्री, केस थ्री की बात करते हैं तो if XL is equal to XC, और अगर एक्सएल और एक्सी बराबर है मतलब वीएल और वीसी भी बराबर होगा, है कि नहीं? ठीक है, तो अगर हम इसका फेजर ट्रीटमेंट करते हैं तो ये आपका करंट, इसी फेज में आपका रजिस्टर का वोल्टेज, नीचे है आपका वीसी, ऊपर है आपका वीएल, ऐसा होता है। अब दोनों की वैल्यू सेम है तो यहाँ पर ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएँगे, और अगर ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएँगे तो सिर्फ एक ही वेक्टर बच जाएगा, कौन सा? वीआर। तो यहाँ पर since VL is equal to VC, therefore net voltage जो होगा वो आपका वीआर के बराबर ही होगा ना, है कि नहीं? अरे आप बताओ यहाँ पर देख करके कि हमने फॉर्मूला पढ़ा था E equal to under root of VR square plus VL minus VC का होल स्क्वायर, है कि नहीं? अब जब दोनों बराबर हो गए तो ये जीरो हो गया, तो आपका क्या होगा? Under root of VR square. ठीक है, ठीक है, since VL is equal to VC, that's why. तो यहाँ पर बताओ E is equal to VR हुआ ना, मतलब जो आपका नेट वोल्टेज रहेगा वो आपका इसी के अलोंग रहेगा ना, इसी के अलोंग रहेगा नेट रिजल्टेंट, है कि नहीं? ठीक है, मतलब यहाँ पर हम ये कहेंगे ना कि जो करंट है वो वोल्टेज के सेम फेज में होगा। मतलब यहाँ पर अगर मैं tan phi की बात करता हूँ तो वो होता है general formula VL minus VC upon VR, और अगर दोनों बराबर हैं तो ये जीरो हो जाएगा, तो ऑब्वियस ही बात है फाई भी जीरो डिग्री हो जाएगा, मतलब कोई फेज डिफरेंस नहीं। ठीक है, तो अब यहाँ पर बोलेंगे therefore current is in same phase, current is in same phase, ठीक है, विथ वोल्टेज।
with voltage, है ना। और अगर किसी सर्किट में अगर आपका वोल्टेज और करंट सेम फेज हो जाता है तो वो सर्किट रेजिस्टर की तरह बिहेव करता है, रेजिस्टिव सर्किट कहते हैं उसे हम लोग, ठीक है। तो हम कहेंगे देयरफॉर सर्किट इज रेजिस्टिव, इसे हम लोग रेजिस्टिव कहेंगे। इज इट क्लियर? ठीक है, चलो ये कहानी हो गई आपकी। तो यहां पर था अपना सिंपल सा series lcr circuit, ठीक है। यहां पर हमने डिफरेंट केसेस में बात किया कि अगर इंडक्टर ज्यादा होगा, मतलब अगर एक्सएल ज्यादा होगा एक्सी से, तो वहां पर आपका करंट लैग करेगा, और वहीं अगर एक्सएल छोटा हुआ एक्सी से तो वहां पर करंट लीड करेगा बाय एन एंगल फाई। वो फाई कैसे कैलकुलेट करते हैं वो हमने बात की। और फिर अगर एक्सएल और एक्सी बराबर होगा तो वहां पर जो नेट आपका रेजिस्टेंस, सॉरी नेट वोल्टेज होगा वो करंट के अलोंग ही होगा, मतलब सेम फेज में होंगे करंट और वोल्टेज। इज इट क्लियर? ठीक है, चलो तो ये हो गया आपका सिंपल series lcr circuit. तो एक काम करें आप लोग, यहां पर पहले आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लें, एंड लास्ट इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलें, तो यहां पर अपना ये टॉपिक ओवर होता है series lcr circuit. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से इस चीज को पूरा पढ़ना एंड प्रॉपर नोट्स आप लोग फॉर्म करना, ठीक है। बाकी आगे हम लोग इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स देखने वाले हैं, ठीक है। तो ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल magnet brains डॉट कॉम पे जाएं या फिर जो Magnet Brains का यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं, वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्सेज मिलेंगे जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, है ना। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको एक दो टॉपिक पढ़ लिया उसके बाद कोई कूपन लगाना पड़ रहा हो या कोई पेमेंट करना हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है, है ना। सारे कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री अवेलेबल है, ठीक है। तो बस अंत में यही कहूंगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल पाए। Thank you.